Hello and welcome to Ensure Civil Services. मेरा नाम है Saurabh यादव और आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश स्पेशल की सीरीज, जिसमें आपको ऑलरेडी चार लेक्चर दिए जा चुके हैं। आज यूपी स्पेशल का पांचवा लेक्चर होगा, जिसमें हम लोग उत्तर प्रदेश की वन संपदा तथा वन्य जीव, wild life sanctuary, bird sanctuary, tiger reserve, इन सब के बारे में अध्ययन हम लोग करेंगे। साथ ही साथ हम लोग India state of forest report, ISFR की रिपोर्ट के बारे में भी देखा जाएगा। ठीक है, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले हम लोग अपने पिछले लेक्चर में क्या डिस्कस किए थे हम लोग, उसको हम लोग थोड़ा सा क्विक रिवीजन कर लेते हैं। हमने अपने पिछले लेक्चर में उत्तर प्रदेश की नदियों के बारे में बताया था। उत्तर प्रदेश में हमने कहा था कि भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी गंगा और यमुना नदियां उत्तर प्रदेश से प्रवाहित होती हैं। साथ ही साथ घाघरा नदी, गोमती नदी, ये सब नदियां भी उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती हैं। गंगा नदी के बारे में हमने बताया था कि गंगा बिजनौर जिले से एंट्री करती है। उत्तर प्रदेश के 28 जिलों से होते हुए बलिया जनपद, जो सबसे पूर्वी जिला है उत्तर प्रदेश का, वहां से बिहार में एंट्री कर जाती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा गंगा नदी का तट बदायूं जनपद में है, लगभग 133 किलोमीटर। गंगा नदी की अगर सहायक नदियों की बात करें तो बाएं साइड से उसमें आके मिलने वाली नदियां कौन-कौन सी हैं? रामगंगा, गोमती। रामगंगा कन्नौज के पास मिलती है, रामगंगा, गोमती। ठीक है, घाघरा, गंडक, आगे हम बिहार में चले जाते हैं तो कोसी, महानंदा, ये सब नदियां बाएं साइड से गंगा मिलती हैं। दाहिने साइड से बात करें तो यमुना हो गई, यमुना के बाद सोन नदी हो गई, ये सब नदियां इस गंगा में दाहिने साइड से आके मिलती हैं। यमुना नदी की बात करें तो यमुना उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जनपद से एंट्री करती है और प्रयागराज में आकर यमुना नदी गंगा नदी में मिल जाती है। ओके, फिर घाघरा नदी के बारे में, जिसको हम लोग, जिसको सरयू नदी भी कहा जाता है अयोध्या में, और गोमती नदी के बारे में बताए थे कि गोमती नदी के पास ही उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ स्थित है। जौनपुर से भी गोमती नदी प्रवाहित होती है। ठीक है, तो इस प्रकार कुछ नदियों के बारे में देखा गया था हम लोगों ने अपने पिछले लेक्चर में। आज का लेक्चर हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग देख लेते हैं कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। तो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे प्रतिवर्ष 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? 5 जून को। ओके, और इस वर्ष की थीम क्या थी? वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे की थीम क्या थी? स्टेटमेंट बन सकते हैं, समीक्षा अधिकारी हो, पीसीएस हो या यूपी ट्रिपल एससी हो, वहां पर स्टेटमेंट बन सकते हैं इससे रिलेटेड। ठीक है, तो 5 जून को वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस वर्ष की थीम थी ecosystem restoration. Ecosystem restoration. UN ने एक डिकेड भी घोषित किया है, यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र ने एक डिकेड घोषित किया है। डिकेड मतलब 10 वर्षों का समय, कि मतलब UN decade of ecosystem restoration 2021 से 2030 तक।
ये भी स्टेटमेंट वाइज बन सकता है या सीधे भी क्वेश्चन इसके, इससे पूछा जा सकता है। आप लोग बताएंगे कि सबसे पहली बार वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया गया था और उस वर्ष एनवायरनमेंट डे की थीम क्या थी, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की थीम क्या थी। ठीक है, एक डिक्लेरेशन है स्टॉकहोम शायद ऐसे कुछ है, ऐसे ही कुछ है, आप लोग देख के बताइएगा। ठीक है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। ओके, तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। इस वर्ष की थीम है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन और एक डिकेड घोषित किया गया है जिसका नाम रखा गया है UN decade of ecosystem restoration 2021 से 2030 तक के लिए। ओके, आगे देखते हैं। उत्तर प्रदेश के वन्य जीव विहार, वन्य जीव विहार यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, उत्तर प्रदेश की वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में देखते हैं तो बहुत ही महत्वपूर्ण है चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार कहाँ पे है? चंदौली। चंद्र सी एच ए याद करने के लिए सी एच ए चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा चंदौली में है। कहा जाता है चंद्र, हाँ हाँ चंद्रप्रभा चंदौली में ही। ठीक है, किशनपुर वन्यजीव विहार की बात करें तो किशनपुर लखीमपुर खीरी में, इसको भी याद करने के लिए चंद्रप्रभा तो चाचा हो जाएगा, Chandraprabha C H A C H A. और किशनपुर तो इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसे किल कर सकते हैं। किशनपुर कहाँ पे है? लखीमपुर खीरी, लखीमपुर खीरी जनपद में किशनपुर वन्यजीव विहार wild life sanctuary. Okay, Katarnia Ghat, Katarnia Ghat wild life sanctuary यह है बहराइच में। कहाँ पे है? बहराइच में। तो कतरनिया घाट का क्या हो जाएगा? कब, के ए बी, कब, के ए कतरनिया घाट, बी से बहराइच। एक मतलब याद करने के लिए अपने हिसाब से आप ट्रिक बना सकते हैं, लेकिन ऐसे छोटी छोटी ट्रिक्स होते हैं जो मतलब काम हो जाता है। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार जो है राज्य का प्रथम है, 1957 में है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राज्य का प्रथम वन्यजीव विहार कौन सा है? तो चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार है। ओके, रानीपुर, रानीपुर वन्यजीव विहार कहाँ है? चित्रकूट में। रानीपुर का याद करने के लिए रांची, रानी सी एच आई से चित्रकूट कहाँ पे है? रानीपुर वन्यजीव विहार चित्रकूट में है। ओके, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, महावीर स्वामी, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार कहाँ पे है? ललितपुर में है। कहाँ ये सबसे छोटा है, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में है और ये सबसे छोटा है, तो इसको कह सकते हैं Mahal, M A H A L. Mahavir Swami कहाँ पे है? ललितपुर में। महावीर स्वामी ललितपुर में है। ओके, चंबल वन्यजीव विहार, चंबल वन्यजीव जीव विहार बहुत बड़ा है, इसलिए ये आगरा, इटावा, औरैया इन सब जिलों में है। कैमूर, कैमूर वन्यजीव विहार की अगर बात करें तो मिर्जापुर और सोनभद्र में है, और मिर्जापुर सोनभद्र के अलावा बिहार का जिला रोहतास, उसमें भी कैमूर ये है। ठीक है, मिर्जापुर और सोनभद्र में कैमूर वन्यजीव विहार। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार राज्य का सबसे बड़ा है और हमने बताया राज्य का सबसे छोटा वन्यजीव विहार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कौन सा?
महावीर स्वामी वन्यजीव विहार महल ललितपुर में, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में। ओके, सोहागी बरवा वन्यजीव विहार महाराजगंज में है। सोमवार एस ओ एम सोहागी बरवा, सोहागी बरवा कहाँ है? महाराजगंज। तो ऐसे ट्रिक्स के द्वारा याद रखेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से वन लाइनर पूछे जाते थे सीधे सीधे चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार निम्नलिखित में से कौन से उत्तर प्रदेश के जिले में है, लेकिन अब जो स्टेटमेंट वाइज पूछा जाता है, स्टेटमेंट नहीं सुमेलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। ओके, सोहागी बरवा वन्यजीव विहार है महाराजगंज में, और सुहेलवा वन्यजीव विहार कहाँ है? श्रावस्ती और बलरामपुर में, श्रावस्ती और बलरामपुर। पीलीभीत टाइगर रिजर्व और वन्यजीव विहार, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, पीलीभीत ही, पीलीभीत में है ही। तो ये कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं उत्तर प्रदेश के। हमने चंद्रप्रभा को शॉर्ट फॉर्म में कहा कि इसको चाचा से याद कर लीजिए। किशनपुर किल, किशनपुर लखीमपुर खीरी में, कतरनिया घाट कब, कतरनिया घाट बहराइच में है, रानीपुर चित्रकूट में है, रांची बोले हैं, महावीर स्वामी तो इसको महल बता दिए हैं, सबसे छोटा है, M A H A L करेंगे तो ये ललितपुर में। चंबल, कैमूर, हस्तिनापुर, हस्तिनापुर सबसे बड़ा है, सबसे छोटा है महावीर स्वामी ललितपुर में। ललितपुर वही जिला है, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ललितपुर में। ललितपुर वही जिला है जो मध्य प्रदेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है, मध्य प्रदेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है। ठीक है, मैप देखिएगा उत्तर प्रदेश का, आसानी से समझ जाएंगे। फिर उसके बाद सुहेलवा वन्यजीव विहार श्रावस्ती और बलरामपुर में, और पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी है और वन्यजीव विहार भी है। आगे हम लोग टाइगर रिजर्व वगैरह देखेंगे। ठीक है, तो आगे चलते हैं। हाँ, आईएसएफआर की रिपोर्ट के बारे में देख लेते हैं कि उत्तर प्रदेश में कितने वन हैं, और फिर इंडिया के भी वन की बात हम लोग करेंगे, क्योंकि 2018 में जो 2017 समीक्षा अधिकारी का पेपर हुआ था उसमें सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा गया था कि कितने परसेंट वन हैं भारत के क्षेत्रफल, कितने परसेंट वन हैं, वन, वन और वृक्ष कितने हैं, फॉरेस्ट एंड ट्री कवर। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, India state of forest report, ये 16वीं रिपोर्ट इस जारी हुई है जो 2019 में 19 की रिपोर्ट है। तो इसके द्वारा उत्तर प्रदेश में फॉरेस्ट कवर का परसेंटेज है 6.14%, 6.14%, और ट्री कवर की बात करें तो 3.04% है। टोटल फॉरेस्ट और ट्री कवर कितना हो गया, 9.18%, पूछा जा सकता है। ओके, टॉप 4 एरिया वाइज कौन से ऐसे जिले हैं उत्तर प्रदेश के जिसमें सबसे ज़्यादा वन हैं? ठीक है, सबसे ज़्यादा वन है, ये क्वेश्चन सीधे सीधे पूछा जाता है। या तो पूछा जाएगा कि सबसे ज़्यादा वन कौन से ज़िले में है, या फिर निम्नलिखित में से चार चार ऑप्शन जो देते हैं उस प्रकार से पूछा जा सकता है। तो टॉप 4 हैं सोनभद्र, लखीमपुर खीरी, मिर्जापुर और पीलीभीत। सोनभद्र में सबसे ज़्यादा वन है, फिर लखीमपुर खीरी, फिर मिर्जापुर, फिर पीलीभीत। सोनभद्र आ, सोनभद्र एक ऐसा जिला है उत्तर प्रदेश का जो सबसे दक्षिण में है और चार राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। कौन कौन से राज्य? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। तो टॉप फोर जो हैं उत्तर प्रदेश के जिले सोनभद्र, लखीमपुर खीरी, मिर्जापुर और पीलीभीत। और टॉप फोर जो एरिया मिनिमम है तो सबसे कम है भदोही जनपद, भदोही संत रविदास नगर, भदोही संत रविदास नगर। उसके बाद है मऊ है, फिर संत कबीर नगर। संत कबीर नगर वही जिला है जो हम बताए थे कि मगहर, मगहर में जहाँ कबीर जी जाके अपनी अंतिम सांस लिए थे। ऐसी मान्यता थी प्राचीन काल से कि जो लोग मगहर में जिनकी डेथ होती है वो उनको स्वर्ग की प्राप्ति नहीं होती है, नर्क की प्राप्ति होती है। तो वही मगहर को ही संत कबीर नगर नाम दिया गया है, ठीक है, संत कबीर नगर जिला है। मैनपुरी, तो भदोही में सबसे कम वन है, फिर उससे थोड़ा ज़्यादा है मऊ में, फिर सब उससे थोड़ा ज़्यादा संत कबीर नगर में, फिर मैनपुरी में। तो टॉप फोर एरिया वाइज हम देखें सोनभद्र, लखीमपुर खीरी, मिर्जापुर, पीलीभीत, और फिर सबसे कम में भदोही, मऊ, संत कबीर नगर और मैनपुरी। ओके, परसेंटेज वाइज देखते हैं तो परसेंटेज वाइज 37% एरिया जो है सोनभद्र का सबसे ज़्यादा वन है। सोनभद्र सबसे दक्षिणी जिला, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में भी है, परसेंटेज में भी है सोनभद्र। उसके बाद दूसरे नंबर पर चंदौली आता है, जहाँ पे अभी हम बताएं कि चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, फिर पीलीभीत, फिर मिर्जापुर। तो top four percentage wise, percentage wise, ठीक है, परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा। और मिनिमम में की अगर हम बात करें तो भदोही है, फिर मैनपुरी है, फिर देवरिया, फिर मऊ है, ऐसे हैं। ओके, फर्स्ट वन ग्राम की बात करें उत्तर प्रदेश में तो बेलहत्थी व, व, बेलहत्थी गांव है जिसको पहला वन ग्राम का दर्जा दिया गया, पहले वन ग्राम का। ये सोनभद्र जिले में है। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन आते हैं। हाँ, आगे देखते हैं ग्रीन कवर भारत में कितना परसेंटेज है ग्रीन कवर का, जो आईएसएफआर की रिपोर्ट आई है उसके अनुसार हम लोग देखते हैं। जैसे हमने बताया कि सोनभद्र में सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाइज और क्षेत्रफल वाइज वन है उत्तर प्रदेश में, उसी प्रकार से कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पर सबसे ज़्यादा वन भारत में पाए जाते हैं, तो आईएसएफआर की रिपोर्ट जो 2019 की है उसके हिसाब से सबसे ज़्यादा वन मध्य प्रदेश में है, फिर अरुणाचल प्रदेश में है, फिर छत्तीसगढ़ में है, फिर उड़ीसा में, फिर महाराष्ट्र में। तो इसको शॉर्ट फॉर्म कर सकते हैं मैक ओम, मैक ओम, मध्य मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र, ठीक है, ये एरिया वाइज हैं। लेकिन अगर हम परसेंटेज वाइज बताते हैं तो परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा मिजोरम में। कई बार क्वेश्चन ये पूछे गए हैं, कई बार क्या 8-10 बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप घटना चक्र उठाएंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा कि ये क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। ओके, तो परसेंटेज वाइज मिजोरम में है, फिर अरुणाचल प्रदेश में है, फिर मेघालय है, फिर मणिपुर। कौन है पहले नंबर पे? मिजोरम, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय, फिर मणिपुर। ओके, तो यहाँ पे मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की बात करें तो मध्य प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र है। और परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर। नोट कर लीजिएगा कहीं पे और इसको याद कर लीजिए। ये क्वेश्चन समीक्षा अधिकारी हो या आने वाला UPPCS हो या यूपी ट्रिपल एस सी हो, उसमें ये क्वेश्चन आसानी से पूछे जाएंगे और आप लोग अगर याद रहेगा तो सही कर लेंगे। भारत के टोटल क्षेत्रफल का 21.67% कितना क्या है? वन है। वन यानी फॉरेस्ट कवर है। 21.67%, 21.67% फॉरेस्ट है। और ट्री की बात करें 2.89, 2.89% forest and tree cover. Forest 21.67% और ट्री की बात करें 2.89%। टोटल कितना है? 24.56%। यही क्वेश्चन पूछा गया था उस वक्त 2017 की रिपोर्ट के, आईएसएफआर 2017 के की रिपोर्ट के अनुसार था तो 21, 24.39 या 20, 24.40% था। लेकिन वर्तमान में आईएसएफआर 2019 की रिपोर्ट के अनुसार 24.56% forest and tree cover Bharat का है। भारत में इतना फॉरेस्ट एंड ट्री कवर है, ये आईएसएफआर 2019 की रिपोर्ट के अनुसार। ओके, आगे देखते हैं। यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है। कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये कहाँ पर है? देहरादून में। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? देहरादून में। कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप पेपर उठा के देखेंगे तो कई बार पूछे गए हैं और लोग कंफ्यूज होते हैं कि वन अनुसंधान संस्थान है कहाँ पे। तो ये है 1906 में बनी हुई है, देहरादून में है। ओके, आगे देखते हैं। NEERI, National Environment and Engineering Research Institute, 1958 में बनी है नीरी। नीरी यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पूछेंगे, अभी हम क्वेश्चन भी दिखाएंगे किस प्रकार से पूछे गए। नीरी कहाँ पे है? National Environment Engineering Research Institute कहाँ है? नागपुर में, 1958 में बनी है। इसको रट लीजिए कि भैया यहीं बनी है, ये हमेशा पूछे जाते हैं। दिखा रहे हैं कि कैसे पूछे जाते हैं question. National Environment Engineering Research Institute is situated at, तो ये कहाँ पे है? नागपुर में। कहाँ? नागपुर में। UPPCS PRE 2014, 12, 11, 10, 5, 4 ऐसे इसको पूछा गया है। तो हम लोग को क्या करना चाहिए? याद कर लेना चाहिए, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश की बर्ड सेंचुरी के बारे में हम लोग देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग वेटलैंड्स भी देखेंगे। थोड़ा सा लेक्चर बड़ा शायद हो जाए।
बर्ड सेंचुरी की बात करें तो संत बखीरा, बखीरा कहाँ पे? संत कबीर नगर, संत कबीर नगर वही बताया ना हम, संत कबीर नगर में बखीरा, बखीरा बर्ड सेंचुरी है कहाँ पे? संत कबीर नगर। लाख बहोसी, लाखों की बात हो रही, लाख और बहोसी नाम के दो गांव हैं कन्नौज में, उन्हीं गांव के नाम पर इसका नाम रख दिया गया है लाख बहोसी बर्ड सेंचुरी, जो कहाँ पे है? कन्नौज में है। कन्नौज सबसे बड़ा जनपद है। कन्नौज जनपद को कहा क्या जाता है? नगर महोदय श्री, नगर महोदय कन्नौज जनपद का नाम है नगर महोदय श्री। इत्र के लिए ये फेमस है कन्नौज जनपद। ओके, तो ये लाख बहोसी कहाँ पे है? कन्नौज में। लाख बहोसी कन्नौज में है, सबसे बड़ा है। नवाबगंज चंद्रशेखर, नवाबगंज बर्ड सेंचुरी, इसका एक और नाम, अब नया नाम रख दिया गया है चंद्रशेखर आजाद बर्ड सेंचुरी। ये कहाँ है? उन्नाव में, राज्य का प्रथम है। कहाँ पर है? उन्नाव में है। Okhla, Okhla, Okhla Noida, new Okhla industrial development authority, Noida का फुल फॉर्म है। ओखला कहाँ पे? गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में। गौतम बुद्ध नगर में ही तो नोएडा है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है। अब ये क्या गौतम बुद्ध नगर जिले में, अब ये भी नहीं कर पाएंगे, या अगर कोई नहीं कर पा रहा है तो फिर Parvati Arga bird sanctuary, Parvati Arga bird sanctuary कहाँ पे है? गोंडा, गोंडा जिले में, गोंडा जिले में। ओके, पटना, पटना, पटना एटा, पटना एटा जनपद में है पटना बर्ड सेंचुरी, सबसे छोटा है। सबसे बड़ा कौन सा है? नवाबगंज, सबसे बड़ा है लाखवासी, लाखों की बात हो रही तो सबसे बड़ा सबसे छोटा बर्ड सेंचुरी है पटना। समान बर्ड सेंचुरी मैनपुरी में, समसपुर बर्ड सेंचुरी रायबरेली, समसपुर रायबरेली, सांडी हरदोई, हरदो सांडी पश्चिम बिहार हरदोई में। सरसई नवार वेटलैंड भी है, बर्ड सेंचुरी भी है सरसई नवार इटावा में है। सुरहाताल, सुरहाताल कहाँ पे है? बलिया में। विजय सागर महोबा और हमीरपुर में, सूर सरोवर आगरा में, और बी आर अंबेडकर पश्चिम विहार प्रतापगढ़ में, भीमराव अंबेडकर पश्चिम विहार प्रतापगढ़ में। इनको भी कुछ ट्रिक के द्वारा याद रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं सुमेलित करने के लिए। सीधे सीधे क्वेश्चन तो अब नहीं पूछे जाएंगे, हो सकता है समीक्षा अधिकारी में सीधे भी पूछ दिया जाए कि ओखला बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है, इस प्रकार से। ओके, वेटलैंड की बात करें तो वर्ल्ड वेटलैंड डे प्रतिवर्ष 2 फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड वेटलैंड डे, इसके पहले हम बताएं कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 5 जून को, वर्ल्ड वेटलैंड डे 2 फरवरी को मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम क्या है? 2021 की थीम क्या है? Wetlands and water, wetlands and water. इस बार जो है 2021 में इंडिया का first centre for wetland conservation and management, centre for wetland conservation and management, centre for wetland conservation and management कहाँ पे बनाया गया है? ये चेन्नई में है, ठीक है।
भारत में वर्तमान में कितने वेटलैंड्स हैं? वर्तमान में भारत में कितने वेटलैंड्स हैं? तो भारत में वर्तमान में टोटल बयालीस वेटलैंड्स हैं। ओके, जिनमें से उत्तर प्रदेश में कितने वेटलैंड हैं? उत्तर प्रदेश में आठ वेटलैंड्स हैं। कितने? आठ वेटलैंड्स। भारत में टोटल कितने हैं एज ऑफ now, आज की डेट में? तो बयालीस वेटलैंड्स हैं। ओके, जो रामसार साइट्स में है। Centre for wetland conservation and management कहाँ पे बनाया गया है? चेन्नई में, इस वर्ष 2021 में बनाया गया है। ओके, तो ये उत्तर प्रदेश के वेटलैंड्स हैं। बयालीस वेटलैंड्स में उत्तर प्रदेश में आठ हैं। सबसे ज़्यादा वेटलैंड है कहाँ? उत्तर प्रदेश में। आठ उत्तर प्रदेश में ही है। तो नवाबगंज जो चंद्रशेखर आज़ाद पक्षी विहार हम बताए हैं, नवाबगंज कहाँ पे है? उन्नाव में। पार्वती अरंगा बर्ड सेंचुरी भी है और वेटलैंड भी है, कहाँ है? गोंडा में है। समान कहाँ पे है? मैनपुरी में। समान मैनपुरी। समसपुर रायबरेली में है, ये वेटलैंड है। सांडी हरदोई। सरसई नवार कहाँ है? इटावा में, ये भी वेटलैंड है। एक और है upper Ganga river, Brij Ghat to Narora street, Ghaziabad और बुलंदशहर में पड़ता है। और एक और अगला वेटलैंड है सूर सरोवर। सूर सरोवर कीथम लेक भी है, झील भी है आगरा में। सूर सरोवर कहाँ? कीथम झील भी है आगरा में। सूर सरोवर वेटलैंड कहाँ है? आगरा में। ओके, तो कौन कौन से वेटलैंड है? नवाबगंज उन्नाव में, पार्वती अरगा गोंडा, समान मैनपुरी, समसपुर रायबरेली, सांडी हरदोई जनपद में, सरसई नवार इटावा में, अपर गंगा रिवर भी एक वेटलैंड जो ब्रिज घाट टू नरौरा के बीच में है। ब्रिज घाट नरौरा, नरौरा में एक उत्तर प्रदेश में ए, क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर एनर्जी भी यहाँ नरौरा है बुलंदशहर में, न्यूक्लियर एनर्जी का प्लांट भी है। ठीक है, अब हम टाइगर के बारे में बात करते हैं। तो भारत में वर्तमान समय में कितने टाइगर रिजर्व हैं? वर्तमान समय में भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं? तो वर्तमान समय में भारत में, वर्तमान समय में भारत में बावन, बावन टाइगर रिजर्व हैं। फिफ्टी फर्स्ट था श्री विल्लीपुथुर मुदु मेगामलई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में। श्री विल्लीपुथुर मेगामलई टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। और बावनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है? फिफ्टी सेकंड नंबर का टाइगर रिजर्व कौन सा है? राजस्थान में है, राजस्थान में है और इसका नाम है रामगढ़। रामगढ़ टाइगर रिजर्व है कहाँ पे? राजस्थान में है। इस समय वर्तमान में बावन, फिफ्टी टू टाइगर रिजर्व हो चुके हैं। ओके, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्ल्ड टाइगर डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड टाइगर डे प्रतिवर्ष उन्नीस, उनतीस जुलाई को, वर्ल्ड टाइगर डे प्रतिवर्ष उनतीस जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है टाइगर की पॉपुलेशन को बचाने के लिए। उत्तर, उत्तर प्रदेश जो है उत्तर प्रदेश में टोटल नंबर के टाइगर रिजर्व जो 2018 में रिपोर्ट आई है उसके अनुसार एक सौ तिहत्तर टाइगर रिजर्व हैं। पूरे भारत में कितने टाइगर, टाइगर रिजर्व नहीं, टाइगर्स, टाइगर की पॉपुलेशन की बात, तो एक सौ तिहत्तर उत्तर प्रदेश में है। प्रोजेक्ट टाइगर, टाइगर कब शुरू हुआ है? 1973 में। यूपी पीसीएस समीक्षा अधिकारी या यूपी कोई एग्जाम हो, यूपी पीसीएस तो खूब अच्छे तरीके से खेलता है। प्रोजेक्ट टाइगर पूछेगा, प्रोजेक्ट एलिफेंट पूछेगा, लगातार पिछले दो तीन वर्षों में यही पूछा जा रहा है, कौन सा सुमेलित नहीं है इस प्रकार से, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में वर्तमान में 173 टाइगर्स हैं। पूरे भारत में सबसे टाइगर कितने हैं? टाइगर की पॉपुलेशन दो हज़ार नौ सौ सड़सठ। सबसे ज़्यादा कौन से राज्य में है? एमपी में। कितने हैं? पाँच सौ छब्बीस, पाँच सौ छब्बीस, ठीक है। ये 2018 की रिपोर्ट है। ओके, वर्ल्ड टाइगर डे 29 जुलाई। टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में कितने हैं? टाइगर रिजर्व की संख्या उत्तर प्रदेश में तीन है। दुधवा जो लखीमपुर खीरी में है, 1987 में, उन्नीस सौ सत्तासी में बना। अमनगढ़ बिजनौर में है, 2012 में बना। और पीलीभीत, पीलीभीत जनपद में ही है। उत्तर प्रदेश में बाघों की संख्या, ये आईएसएफआर की रिपोर्ट नहीं, टाइगर सेंसस के द्वारा टाइगर सेंसस हुआ था 2018 की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में 173 टाइगर्स हैं, ठीक है। पूरे विश्व में कितने टाइगर हैं? 52। 50 सेकंड कौन सा है? रामगढ़। नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में एक ही है, वो भी दुधवा। ये भी कहाँ पे है? अभी हम बता रहे हैं दुधवा लखीमपुर खीरी में है। टाइगर रिजर्व भी है, नेशनल पार्क भी है, कहाँ पे? लखीमपुर खीरी जनपद में। ओके, आगे देखते हैं प्राणी उद्यान। राज्य में प्राणी उद्यान की बात कर लेते हैं। ओके, तो दो संचालित हैं, संचालित हैं, एक निर्माणाधीन है, मतलब दो फंक्शन में है, एक अभी चल रहा है, बन रहा है। नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान, अगर आप लखनऊ गए होंगे तो आप देखे होंगे हजरतगंज के पास। दूसरा एलन फॉरेस्ट प्राणी उद्यान कहाँ पे है? कानपुर में। कहाँ पे? कानपुर में। अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान कहाँ? गोर, गोरखपुर में, अभी इसका काम चल रहा है। लॉयन एंड एलिफेंट सफारी की बात करें तो चंबल, और मयूर संरक्षण केंद्र वृंदावन, वृंदावन मथुरा। ओके, कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार, कौन सा पहला बर्ड सेंचुरी जिसकी स्थापना की गई थी? तो कौन सा है? नवाबगंज है ना, नवाबगंज पक्षी विहार है, जिसका नाम चंद्रशेखर आजाद भी रख दिया गया और ये वेटलैंड भी है। ओके, वर्तमान में एक वेटलैंड भी है। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? सर्वाधिक विस्तृत तो लाखबासी, हम बताएं लाखों में, लाखबासी कहाँ पे है? कन्नौज में। हम बताए थे कि लाख और बहोसी, बहोसी गांव है, दोनों के गांव के नाम पर ही ये लाख बहोसी नाम रखा गया है। तो ये कहाँ पे है? सबसे ज्यादा विस्तृत है और कहाँ है? कन्नौज में।
नगर महोदय श्री। सुरहाताल कहाँ पर है? पक्षी विहार कहाँ है? बलिया में। सुरहाताल बलिया में। इसका एक नाम और है जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार। कहाँ पे? बलिया में। प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार, सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर वन्यजीव विहार प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार। तो ये क्वेश्चन सब पूछे हुए क्वेश्चंस हैं। इसी प्रकार से ये तो वन लाइनर क्वेश्चन हो गए, सबसे बड़ा सबसे छोटा। अब जो क्वेश्चन आएंगे वो सुमेलित करने के लिए आएंगे। ओके, तो सुमेलित करने वाले bird sanctuary, tiger reserve, wetland जो करंट का टॉपिक है, वेटलैंड अभी पूछे नहीं गए हैं, तो संख्या में आठ हैं और कौन से वेटलैंड किस जिले में है, ये क्वेश्चन समीक्षा अधिकारी और UPPCS में बहुत ही ज़्यादा संभावनाएं पूछे जाने की। और टाइगर रिजर्व हो गया, टाइगर, वर्ल्ड टाइगर डे कब सेलिब्रेट करते हैं? उनतीस जुलाई। वर्ल्ड वेटलैंड डे दो फरवरी। इस प्रकार से जो दिवस होते हैं इससे भी सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अवश्य ही एक क्वेश्चन होता है प्रतिवर्ष। ओके, तो आज का हमारा लेक्चर कुछ यहीं तक रहा है और हम फिर देखेंगे कुछ और उत्तर प्रदेश की महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में हम फिर अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।